Hello guys, welcome to my new video में। तो गाइज आज इस वीडियो में बताएंगे कि अगर आप लोगों ने फेसबुक को धोखे से डिलीट हो गया या लॉग आउट हो गया या डीएक्टिवेट कर दिया, लेकिन आप लोगों ने दोबारा उसको डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, जो भी आप लोगों को उसको लॉगिन करना चाहते हैं, लेकिन उस समय आप लोगों को वहाँ पे चाहिए करेंट पासवर्ड। लेकिन आप लोगों को तो पता नहीं है पासवर्ड मैंने डाला क्या था। लेकिन आप लोगों को घबराने की बात नहीं, जो भी मैं यहाँ पर आप लोगों को वीडियो में दिखा रहा हूँ, आप लोग बड़ी आसानी से बहुत ही कम समय में अपने पासवर्ड, जो भी फेसबुक में पासवर्ड डाला था, वो आप लोगों को यहाँ से आसानी से ढूंढ सकते हैं और फिर से आप लोग वही जो फेसबुक है उसको आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। तो आप लोगों को करना क्या है, सबसे पहले आप लोगों को अपनी जीमेल पर ही चले जाना है। जीमेल पर चले आने के बाद आपको इसको ओपन करना है, प्रोफाइल पर चले जाना है और यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा अकाउंट गूगल, तो इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक कर देने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल कर देना, यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी का। जैसे आप लोग सिक्योरिटी पे क्लिक करोगे और यहाँ से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल कर देना, सबसे लास्ट में आप लोगों को चले आना है। और लास्ट में चले आने के बाद गाइज आपको यहाँ पे मिलेगा पासवर्ड मैनेजर, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना। जैसे आप लोग गाइज इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा ऑप्शन फेसबुक का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना, क्योंकि फेसबुक का आप लोगों को पासवर्ड देखना है। तो उस यहाँ पे आप लोगों को हो सकता है अपने की जो भी स्क्रीन पर जो भी कैप्टन डाल रखा है आप लोगों को उन्हें पिन यहाँ पे डालना पड़ेगा। मैंने तो फिंगर लगाया तो फिंगर मांग रहा है, तो यहाँ पे इससे दे देना। और इसको देने के बाद आप लोगों को यहाँ से आप लोगों को पासवर्ड जो भी है आई बटन पर क्लिक करोगे यहाँ से दिख जाएगा और यहाँ पे आप लोग इसको कॉपी भी कर सकते हैं। एक ट्रिक से आप लोग इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। दूसरा ट्रिक आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, अपने क्रोम पे चले जाना है। क्रोम पे चले जाने के बाद आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर देना, यहाँ सेटिंग पे चले आना है। जैसे आप लोग सेटिंग पे चले आओगे, यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग, सेकंड नंबर पर आप लोगों को पासवर्ड मैनेजर, इस पर क्लिक करोगे। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे आपको फिंगर दे देना है फिर से, और यहाँ से आप लोगों को आई बटन पर क्लिक करोगे, यहाँ से आप लोग सेम पासवर्ड आप लोग अपना देख सकते हैं और कॉपी भी कर सकते हैं। तो सेम आप लोगों को प्रोसेस है दोनों पे, एक पर चाहे जहाँ चले जाना आप लोगों को आराम से आप लोग अपने फेसबुक का जो भी पासवर्ड डाल रखा है सारा कुछ आप लोगों को मिल जाएगा। तो उम्मीद है हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा काम की थी और बहुत ही कम समय में अच्छी जानकारी आप लोगों को दी है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।